इंटर स्टेट बस्टेंड धर्मशाला में हैरत अंगीज बाक्या सामने आया है यहाँ परिवहन निगम की करमचारी अपने ही घर में बेगाने होकर काम कर रहे हैं निगम की बसों को अपने ही बस सड़े में अपनी बसों को खड़ी करने के लिए हर माँ लाखो रुपे चुकाने पड़ रहे हैं एचारटी सी ही नहीं निजी बसों में भी एक निजी कंपनी परची काट कर 65 रुपे प्रती वस बसूल कर रही है कंपनी से करार के लगवक चार माह बेचाने के बाद अपरी अड़े का निर्मान कारे शुरू ना होने और उसके बीना है कंपनी के परची काटने को देख कर हर कोई हैरत में है अब सत्ता परिवर्दन के बाद पुराने मामलों की स्मिक्षा होने की तियारी चल रही है इस हैरत अंगेस मामले को लेकर परिवहन निगम समय हुआ करार अब चर्चा में आ गया है पुरुव सरकार में रहे परिवहन मंसी जी एस वाली ने विधानसवा चुनावों से 6 माह पुरुव एक निज़्दी कंपनी को बस टर्मिनल बनाने का करार किया था और संबंदित कंपनी को अड़ा सौंप कर परची काटने का अधिकार भी दे दिया था लेकिन हालात ये हैं कि सितंबर 2017 माह में कंपनी को अड़ा दिये जाने के बाद चनवी 2018 में भी इस बस अड़े के अंदर आने वाली गाड़ियों को कोई सुविधा नहीं मिल रही है स्थान कम होने के कारण उन्हें परिशान जरूर होना पड़ता है बस अड़ा में परिवहन निगम की बसों को अड़े में आने के हर दिन के लिए करीब 10,000 रुपे देने पड़ते हैं और करीब 15,000 रुपे की राशी निज़ी बसों से भी परची कार्ट बसूली जा रही है ऐसे में निगम को 3,000 रुपे प्रती मा कमपनी को देने पड़ रहे हैं कुल मिलाकर निगम और निज़ी बसों से 7,000 रुपे वसूले जा रहे हैं और कमपनी से करार हुए 4 मा हो चुकी हैं इस तरह इन 4 महीनों में कमपनी ने 30,000 रुपे इकटे कर लिया हैं करार में कमपनी को 6 महीने की भीतर धरमशाला बस टर्मिनल का निर्मान करना था अब ये सवाल उठ रहे हैं कि जब कमपनी ने करार के बाद 4 महीने बीचाने के बाद कोई काम नहीं किया तो HRTC को अपने ही अड़े में बस लाने और ले जाने में भी परची क्यों कटवाने पड़ रही है HRTC इटक के पूरव महासुचिव इमधरमशाला अंतरास्टी बस अड़ा के इंचाज़ परदीब बलोरिया से बात की गई तो उन्होंने कहा कि बस अड़ा की प्रॉपर्टी HRTC की है जो उनको बस अड़े के अंदर आने की फीस किस बात की उन्होंने कहा कि HRTC को हर रोज 10,000 रका चूना लग रहा है इसको बनाना चाह रहे हैं जहां तक खबरें आती रहती हैं कि साइद इनको फोरेस्ट से NOC नाम मिली हो इसलिए ये काम ने लगा रहे हैं लेकिन ये मैं मुझे कोई प्रोपरिस की जानकारी नहीं है, जहां तक मुझे पता लगा है कि इनको फरेस्ट से क्लेरेंस नाम मिलने के विज़ से ये काम निलगा पा रहे हैं, और ये काम रुका हुआ है, लेकिन एचार टीजी को ये रोज का हजारों रुपे का रेवन्यू जो नुक्सान हो रहा है, जबकि इसारी प्रोपर्टी निगम की अपनी है, तोसब कितने पैसे लेते हैं ये? 20 गंटे के एक दिन की और रात को अगर अगर गारी यहां ख़ड़ी करनी है, प्लस पचास प्लस प्लस पचास फ्सो फंदर मूद्वाचा का है यह रात का खड़ी करने का है और अगर दिन को एक फिरा लगाना है दिन को अगर लारी घुमानी है तो पचास रुपे 24 गंटे के साब से हमसे यह पैसे ले लेगा इस बारे में जब HRTC धरमशला क्षेति प्रबंदक पंकर चड़ा से बात की गई तो उन्होंने कहा कि सिला नयास के बाद जो इस बस अड़िक का काम शुरू होना था वो नहीं हो पाया है क्योंकि कुछ एक अपचारिकताओं को बह पूरा नहीं कर पाए हैं उन्होंने कहा कि जैसे ही अपचारिकताओं को पूरा कर लिया जाएगा बसड़िक का काम शुरू हो जाएगा इस दिन से उनकी अबदी स्टार्ट हो गी है और जितना पिरेड उनको दिया गया उसी दिन के बाद वो खतो हो जाएगा सब जो चुना लग रहा है सरकार को एचेटीसी को तो नहीं वो अब दी वही रहेगी वो उन्हें जो पूरेड पूरा करना पड़ेगा जो फॉर्मेल्टीज है वो जल्दी से जल्दी पूरा होने के बाद वो जो उन्हें बताया गया कूरेड़िक्टर अग्रिमेंट भी स